हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं लेकर आई हूँ बाजरे के आटे की एकदम नई रेसिपी। आप एक बार मेरे इस तरीके से बना लेंगे तो अंगुलियां चाटने पर मजबूर हो जाएंगे। मेजरमेंट का इतना आसान तरीका मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि बच्चे भी इसे चुटकियों में बना लेंगे। तो फिर देर किस बात की, चलिए ये टेस्टी हेल्थी बाजरे की एकदम नई रेसिपी बनाना शुरू कर लेते हैं।
बाजरे की एकदम नई रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले बाजरे का आटा लेंगे। आप चाहो तो मिक्सी के जार में घर पे ही बाजरे को पीस सकते हो। अभी ये रेसिपी बनाने के लिए आपके मन में एक कंफ्यूज ज़रूर आएगा कि बाजरे का आटा बारीक कण वाला ले कि मोटे कण वाला। आप कोई सा भी ले सकते हो। अंतर यही होता है कि अगर आप बारीक कण वाला आटा लोगे तो गले में जब आप खाओगे ये रेसिपी तो थोड़ी सी ऐसी चिपकेगी। बिल्कुल खस्ता सॉफ्ट बनाने के लिए आपके पास पॉसिबल हो तो आप मोटे कण वाला आटा लीजिएगा। एक किलो बाजरे की क्वांटिटी के हिसाब से मैं आपको मेजरमेंट शेयर करूंगी तो आपको समझने में आसानी होगी, और एक एक कप बताऊंगी तो आपका मेजरमेंट गड़बड़ा जाएगा। आटे को एक छलनी में डालकर इसे छान लेंगे। छानना ज़रूरी है क्योंकि जब अपन बाजरे का आटा पिसवाते हैं तो बाजरे के रेशे, बाजरे के कण इसमें रह जाते हैं। आटा बिल्कुल सॉफ्ट लगे जब ये रेसिपी खाए तो ये बाजरे के ये जो रेसे रेसे आपको दिख रहे हैं वो बीच बीच में मुंह में ना आए, इसलिए छानना ज़रूरी है। बाजरे की रेसिपी में अगर अपन तिल डाल देते हैं तो उसका टेस्ट दो गुना बढ़ जाता है। दोनों का कॉम्बिनेशन बड़ा ही टेस्टी लगता है। आप चुटकी भर इसमें तिल ऐड कर लीजिएगा। नमक वगैरह मत डालिएगा क्योंकि अपन ये मीठी रेसिपी बनाएंगे। अब नीचे से गैस ऑन करके एक बर्तन में पानी लेंगे और पानी को उतना ही गर्म करना है कि अपन हाथ लगा सके। कहने का मतलब गुनगुना गर्म कर लीजिएगा। पानी गुनगुना गर्म हो चुका है। अब अपन नीचे से गैस बंद कर देंगे। तिल मैंने सफ़ेद वाले लिए हैं और ये गुनगुना पानी थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। एक साथ ऐड मत कर दीजिएगा वरना आटा थिक लग जाएगा। ऐसे आपको हाथ से गूंथना नहीं है। आटा कैसे गूंथना है, हाथ की जो ये हथेली है उसका लास्ट वाला छोर से ऐसे दबाव लगाकर ऐसे मसलेंगे। मन में एक सवाल आपके उठ रहा होगा कि गर्म पानी ही क्यों ऐड किया, ठंडा पानी भी तो ले सकते हैं। नहीं, बाजरे के आटे में ग्लूटेन नहीं होता है तो ये आसानी से चिपकता नहीं है, आटा नरम सॉफ्ट नहीं लगता है, इसलिए इसे गूंथने के लिए गुनगुना पानी काम में लेते हैं। आटा आपको नरम नहीं लगाना है, थिक नहीं करना है, ना ही मीडियम रखना है। आटा आप टाइट लगाइएगा।
जैसे गेहूं की बाटी बनाते हैं तो आटा टाइट लगाते हैं, वैसे ही अपन इसके गोले तैयार करेंगे। उसके लिए आटा टाइट लगना ज़रूरी है। तिल आप अभी नहीं डालना चाहो तो सबसे लास्ट में तिल की सिकाई करके भी ऐड कर सकते हो। और ये देखिए आटा मैंने लगा लिया है। इसमें से बिल्कुल छोटी छोटी लोइयां तोड़ेंगे। दोनों हाथ के बीच में लेकर इसे गोल मटोल शेप देंगे बाटी की तरह। एक छोटी सी बात आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है, बाटी की साइज ना तो आप मोटी रखिएगा ना मीडियम, बिल्कुल छोटी छोटी रखनी है। हर बाटी की सिकाई अच्छे से हो जाती है, मीडियम साइज रखते हैं तो भी, लेकिन ये बाजरे की बाटी है, मीडियम साइज या मोटी साइज रखोगे तो पकने में बहुत ज़्यादा टाइम लगाएगी और फिर भी अंदर से कच्ची रह सकती है। इसलिए इसकी छोटी छोटी बाटियाँ बनाए, अंदर से भी इनकी अच्छे से सिकाई होगी और फटाफट से ये कुक हो जाएगी। सारी बाटियाँ बना लेने के बाद आपके पास ओवन हो या बाटी मेकर हो तो उन दोनों में से कोई सा भी ले सकते हो। मैंने यहाँ पर बाटी मेकर लिया है, जिसे पहले थोड़ा सा हीट करेंगे। जब ये हीट हो जाए तब इसमें बाटियाँ रखेंगे। अब शादी फंक्शन में तो हम क्या बनाते हैं, जो गाय के कंडे होते हैं उनको जलाकर जो राख होती है उनमें बाटियों की सिकाई करते हैं। घर पे बनाने का ये आसान तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आपके पास ओवन नहीं है, माइक्रोवेव नहीं है तो दूसरे तरीके से भी इनकी सिकाई कर सकते हो, बस थोड़ा सा खर्चा इसमें बढ़ जाएगा। घी में आप इन्हें फ्राई कर लीजिएगा बाटियों को। किस तरीके से सिकाई करने से ये रेसिपी ज़्यादा टेस्टी लगेगी, आप ये मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। ये वीडियो पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि इसका आंसर मैं आपको बीच में भी दूंगी। गैस की फ्लेम आपको बिल्कुल लो रखनी है क्योंकि इन्हें धीमी धीमी आंच पर ही पकाना है। बीच बीच में पलटते भी रहेंगे, वरना क्या होगा, एक तरफ से तो इनकी सिकाई हो जाएगी और दूसरी तरफ से ये कच्ची रह जाएगी। गलती से भी आप गैस की हाई फ्लेम करके इन्हें पका मत लीजिएगा, बाहर से ये पक जाएगी लेकिन अंदर से ऐसे कि ऐसे कच्ची ही रह जाएगी। आप चाहो थोड़ी सी और इन्हें करारी कर सकते हो, लेकिन इतनी बहुत है। हमारी बाटियाँ सिक चुकी है ओवन में। अब नीचे से गैस बंद कर देंगे। अगर आप बाटियों को ओवन में सिकाई ना करके इन्हें फ्राई करोगे घी में तो यहाँ पर आपकी घी की बचत हो जाएगी, थोड़ा कम लगेगा लास्ट में घी। टेस्टी भी ये ज़्यादा रेसिपी तभी लगेगी जब आप इन्हें घी में फ्राई करोगे बाटियों को। अब घी इसमें बराबर क्वांटिटी में लगेगा, जितना बाजरे का आटा लिया है उतनी क्वांटिटी में आपका घी लगेगा, क्योंकि बाजरा है, बाजरा घी को ज़्यादा सोख लेता है। हम्म अभी तो ये पूरी रेसिपी बनी भी नहीं और मेरे मुंह में पानी आने लग गया है इसे देखकर। कोई बैंकिंग वैंकिंग सोडा डालने की ज़रूरत नहीं है। देखिए कितनी खस्ता है, ऐसे हाथ का हल्का सा दबाव लगाया और उसी में ये फूट गई। ऐसे करके आपको बिल्कुल बारीक चूरा कर लेना है सारी बाटियों का। हमाम दस्ते में भी कूट सकते हो, मैं इसी में कूट रही हूँ। और थोड़ा-थोड़ा करके इसमें गुड़ ऐड करेंगे। एक किलो बाजरे के आटे में 600-700 ग्राम गुड़। कुछ लोग बराबर क्वांटिटी में भी गुड़ ऐड कर देते हैं। आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हो तो बराबर क्वांटिटी में भी ऐड कर सकते हो गुड़ को। गुड़ बाजरे की बाटियों को अच्छे से मिक्स करके मैंने मिला लिया है। ऊपर से मगज़ के बीज भी डाल सकते हो थोड़े से, वरना तिल सेक कर या ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो। मेरे पास है नहीं तो मैं ड्राई फ्रूट्स लिव कर रही हूँ। गुड़ की जगह अगर आप इसमें शक्कर डालोगे तो इतनी टेस्टी नहीं लगेगी, क्योंकि बाजरे का कॉम्बिनेशन गुड़ के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। मुझे उम्मीद है ये टेस्टी सी नई सी बाजरे की नई रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आप इसे सर्दियों में खाओगे, सप्ताह में एक बार भी खाओगे तो खांसी जुकाम नहीं होगी। जो ऐसे सर्दी लगती है ना, अकड़न सी होने लग जाती है शरीर में, वो नहीं होगी। ये शरीर में एनर्जी पैदा करता है और इम्यूनिटी सिस्टम को भी बूस्ट करता है। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।